चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर, changing the way of learning. wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, एक बार कमेंट बॉक्स में लिखिए आपको मैं ऑडिबल हूँ, आवाज़ आ रही है आप सभी को, जल्दी से एक बार बताइएगा, फिर स्टार्ट करते हैं अपने session को। जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, है ना, मैक्सिमम शेयर करिए। यहाँ पे बेसिक से एक gk स्टार्ट हो चुकी है अब आपकी, मतलब हमें तीन दिन लगाने हैं, तीन दिन में हमें वो बेसिक चीज़ें कवर कर लेनी है जो आपको एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब ये हंड्रेड परसेंट टॉपिक आता है जो जो तीन, तीन दिन में मैं आपको इधर कराऊंगा, ठीक है। लगातार तीन दिन पढ़िए सात बजे, ठीक है, और बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट को कवर करिए। चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपने session को। देखिए मैंने दो तरीके रखे हैं, एक मैंने ये रखा है कि मैं आपको इधर एक घंटे में कुछ बेसिक तीन दिन में पढ़ा दूंगा gk, और उसी के बाद जस्ट एक घंटे में ही, ठीक है, तीन दिन लगातार आपको पढ़ाऊंगा साइंस, ठीक है। तो gk और साइंस यहाँ का आपका कवर हो जाएगा, फिर करंट अफेयर का मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो अभी अनअकैडमी की क्लास मैंने आज साइंस की रखी है, सो that कि हम तीन दिन में कुछ बेसिक कवर कर पाएँ। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, Aman Sir wifistudy, है ना, इसी पे आपको लिंक मिलता है क्लास का डेली बेसिस पे। कॉम्बैक्ट दो होने वाले हैं, एक छब्बीस को और एक बाईस को, रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का है। तो बढ़िया तरीके से आप कॉम्बैक्ट में जुड़िएगा। अनअकैडमी फीचर्स हैं, ask doubt, raise hand, even आपका रिपोर्ट एंड विन, ये सब अनअकैडमी के फीचर्स हैं, यूटिलाइज करो। करंट अफेयर, वर्ल्ड अफेयर का अवेलेबल होता है हमेशा। कल ध्यान रखना, कल दोपहर तीन बजे आपका फिर से मैराथन होगा। मैं इस चीज़ की अश्योरिटी देता हूं, कल दोपहर तीन बजे से लेके परसों तक जो भी मैं पढ़ाऊंगा सारा आपकी gk को कवर करेगा, ठीक है। फुल रिवीजन समझिए, कल दोपहर तीन बजे wifistudy पे पूरा मैराथन है, तीन चार घंटे का। फ्री क्लासेस जरूर देखिए, जितने भी कोर्सेज अवेलेबल हैं इन सभी प्लस कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं आप ssc गोल में। Subscription लेने के लिए ssc गोल सिलेक्ट करें, ठीक है। ये मंथ सिलेक्ट करके इधर जैसे इधर रेफर कोड लगाते हैं ना, फिर मंथ सिलेक्ट करना, इससे आपकी फीस कम हो जाएगी, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं बेटा। साइंस का सॉल्यूशन निकाल दिया है, अभी इसके बाद मैं साइंस भी पढ़ाऊंगा। पूरे तीन दिन लगातार gk और साइंस चलेगा, ठीक है। सात बजे gk, आठ बजे साइंस, और दो घंटे लगातार क्लास लो, तीन दिन तक अच्छा कवरेज कर लोगे। बताइए ये ट्रियम्प जो है अटोक से कटक तक, ये किसके द्वारा कहा गया था, ये मतलब किसके लिए फेमस है, ठीक है, है ना। The triumph saying of Attock to Cuttack was most closely related to which of the following. इसमें से मुगल्स के लिए है, मराठास के लिए, सिकंदियास के लिए या राजपूत के लिए, किनके लिए ये ट्रियम्प, ये सेइंग जो है, कहावत बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, ठीक है। ये कहावत किन के लिए प्रसिद्ध है? तो आंसर क्या है दोस्तों, मराठास के लिए।
कि मराठास ने अपना साम्राज्य जो है इस लोकेशन से, आप इधर देखना, ये जो लोकेशन है अटोक की लोकेशन है, ठीक है, अटोक नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर है, ठीक है। मराठास ने अपने साम्राज्य को जो है इधर कटक तक पहुंचाया था, इसलिए ये कहा जाता है कि मराठास के लिए कि इन्होंने उत्तर जो वेस्ट नॉर्थ वेस्टर्न लोकेशन है वहां से लेके मराठा ने अपने साम्राज्य को कहां तक पहुंचाया था, यहां तक पहुंचाया था, ठीक है, अटोक से कटक तक। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए डायग्राम मराठा एम्पायर का है पूरा, कि ऊपर से लेके नीचे तक पूरा मराठा एम्पायर ही था, ठीक है, इसलिए कहावत इनके लिए है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। आज थोड़ा एंशिएंट और मिडवल हिस्ट्री देखो, दो तीन दिन से मैं आपको ज्योग्राफी भी पढ़ा रहा हूँ, पॉलिटी भी पढ़ा रहा हूँ, तो आज मैंने एंशिएंट हिस्ट्री और मिडवल हिस्ट्री को भी थोड़ा सा महत्वता दी है कि हम एंशिएंट और मिडवल हिस्ट्री भी आज कवर कर पाए। सारे सब्जेक्ट के क्वेश्चन कवर हो रहे हैं। देखिए द प्लेस, ठीक है, दारा निकोटा साउथ इंडिया में। अब दारा निकोटा कौन से वंश से संबंधित है, प्राचीन भारत के कौन से राजवंश से संबंधित है ये जगह धारा निकोटा, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन आंसर। धारा निकोटा जो है ये किससे संबंधित है, शेयर करिएगा, बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये जगह जो है किससे संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, बताइए ये जगह किससे संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए, तो ये जगह किससे संबंधित है, ध्यान रखिएगा, ये जो जगह है ये किससे संबंधित है, सतवाहना से संबंधित है। किससे? सतवाहना से संबंधित है। अब देखो सतवाहना डायनेस्टी के बारे में भी थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, पूरी एक्सप्लेनेशन लोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। जो धारा निकोटा है ना, एक शहर का नाम है, किसका नाम है, शहर का नाम है, जो कि अमरावती में है, ठीक है। और डिस्ट्रिक्ट कौन सा, गुंटूर डिस्ट्रिक्ट है, और स्टेट कौन सी, आंध्र प्रदेश, ठीक है। तो अगर आपसे एक्चुअल लोकेशन पे क्वेश्चन आता है तो वो या तो आपसे अमरावती बोल देगा, या तो डिस्ट्रिक्ट गुंटूर डिस्ट्रिक्ट बोल देगा, या तो आपसे स्टेट आज के समय का आंध्र प्रदेश बोल देगा, ठीक है। ये कैपिटल थी, ये जो धारा निकोटा है ना, ये एक्चुअली में सतवाहना किंगडम की जो है कैपिटल थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कब, वन से लेके थर्ड एडी तक कैपिटल सतवाहना डायनेस्टी की, इसलिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन किस लिए आया है, क्योंकि इसकी कैपिटल है। ये आप लोकेशन देख सकते हो, ये जो लोकेशन है, ये जो लोकेशन है, ये लोकेशन जो है दोस्तों, ये धारा निकोटा की लोकेशन है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता आंध्र प्रदेश की, ठीक है, लोकेशन। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, सतवाहना इसका आंसर है। दो क्वेश्चन हुए, दोनों क्वेश्चन यूनिक थे, थोड़े से अलग थे। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, आप अभी इस चीज को ध्यान रखो, ये क्लास का पर्पस आपकी नॉलेज को बढ़ाना है, पुरानी चीजों को रिपीट कराना नहीं है, नॉलेज को बढ़ाना है। आपकी डिटेल इंफॉर्मेशन इसलिए आ रही है। तीन दिन तक लगातार ऐसी क्लास चलेगी, ये भी और साइंस की भी। रात को आठ बजे साइंस की क्लास भी होगी। भाई इथोकिया का क्या मतलब है पता है? What do you mean by इथोकिया? इथोकिया का क्या मतलब है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? What do you mean by इथोकिया? Answer क्या है? देखिए जब मैं इथोकिया की बात करता हूं ना, ये भी कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है। ये जो वर्ड है ना, ये एक तरीके से कविताओं का संग्रह को कहते हैं। जो कविताओं का कलेक्शन है ना, उसे कहा जाता है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इथोकिया का मतलब है, ठीक है, कविताओं का संग्रह, लेकिन कौन सी भाषा में, ठीक है, याद रखना ये कविताओं का समित जो संग्रह है ना, ये तमिल साहित्य से संबंधित है, ठीक है, है ना, तमिल साहित्य से संबंधित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। संगम लिटरेचर के समय में इसे लिखा गया था, ठीक है, सीरीज संगम लिटरेचर के समय में लिखी थी। संगम लिटरेचर जो है, संगम जो ईरा है वो कहाँ का है? साउथ का ईरा है। तो तमिलनाडु लिटरेचर से संबंधित है, संगम लिटरेचर से संबंधित है और कविताओं का एक संग्रह है ये, ठीक है, बुक्स का जो पोएम्स है उसका एक कलेक्शन है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन नहीं करना है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। आप सभी जानते हैं कि बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य की उपाधि दी गई है, है ना, कि बाल गंगाधर तिलक जी को लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक कहा जाता है। अब सवाल क्या है कि भाई ये जो उपाधि लोकमान्य की दी गई है, ये किस समय दी गई, कौन सा ऐसा इंसिडेंट हुआ था जिस समय जो है लोकमान्य तिलक की उपाधि दी गई? तो ये आंसर क्या है, होम रूल मूवमेंट के समय में, ठीक है। इन्होंने महात्मा जो बाल गंगाधर तिलक जी है, इन्होंने 1916 में, ठीक है, 1916 अप्रैल 1916 में होम रूल मूवमेंट की स्थापना की थी। याद रखना एक क्वेश्चन ये भी रहता है, ठीक है, कि देखो आप सभी जानते हैं कि बाल गंगाधर तिलक जी और एनी बेसेंट दोनों ने होम रूल लीग मूवमेंट बनाया, होम रूल लीग मूवमेंट बनाया दोनों ने, ठीक है। फर्क बस इतना है कि जो बाल गंगाधर तिलक जी ने बनाया था वो बनाया था अप्रैल 1916 में, ठीक है, और जो एनी बेसेंट ने बनाया था वो सितंबर 1916 में बनाया था, सितंबर 1916। और बहुत महत्वपूर्ण है कि आपको ये मंथ पता हो, क्योंकि 100% इन मंथ पे क्वेश्चन आता है और आपका क्वेश्चन बेटा हर एक एग्जाम के लिए यहाँ पे gk तीन दिन तक बेसिक चलेगा, तीन दिन तक। आज क्या तारीख है, तेईस, चौबीस और पच्चीस, और इवन छब्बीस को भी जो है आपका बेसिक चलेगा। पूरा हम डिटेल में पढ़ेंगे हर एक चीज के बारे में। तो बाल गंगाधर तिलक जी ने होम रूल लीग मूवमेंट के समय जो जो किया था, इस वजह से इन्हें लोकमान्य माना जाता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, कितने बजे, सात बजे क्लास होगी। देखिए एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर बताएगा। अब इसमें से क्या सही नहीं है, सही कौन सा नहीं है, नोट करेक्ट लिखा हुआ है ना, बताइए। अब ये तीनों चारों वॉर लिखी हुई हैं और वॉर के समय ब्रिटिशर्स की तरफ से कौन था ये लिखा हुआ। अब आप बताइए ब्रिटिशर्स की तरफ से कौन था कौन नहीं था, गलत कौन सा इनमें से बताइए, गलत कौन सा है जल्दी से बताइएगा, है ना, इंपॉर्टेंट है, गलत कौन सा दिमाग में रखिएगा। देखो इसमें से क्या है, अब इसमें ना क्लियर कट दे रखा है, परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल, ये लैंड रिफॉर्म मूवमेंट्स थे, ये किसके द्वारा किए गए थे, कॉर्नवालिस के द्वारा किए गए थे। किसने, कॉर्नवालिस के द्वारा, ठीक है, कॉर्नवालिस ने किया था। तो इस वजह से इसका आंसर लॉर्ड कर्जन गलत हो जाएगा। अगर आपसे लॉर्ड कर्जन बोलते भी हैं तो लॉर्ड कर्जन तो बंगाल के विभाजन से संबंधित है, बंगाल के पार्टीशन से, बंगाल के पार्टीशन से संबंधित है लॉर्ड कर्जन, बंगाल के पार्टीशन से संबंधित है। और ये परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल जो है कॉर्नवालिस के द्वारा किया गया था। इसका डिटेल जैसे देख लेते हैं कि जो परमानेंट सेटलमेंट है बंगाल का, ये राइट आंसर है क्योंकि डेफिनेटली ये जो है इनके द्वारा किया गया था, ठीक है। चलिए स्टेटमेंट गलत है, मतलब स्टेटमेंट गलत है। चलिए एक और question, which of the following is the longest continuous barrier reef in the world. गलत होता है ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन गलत होता है, इसका कारण मैं बताऊंगा आपको अभी, आप पहले आंसर बताइए फिर हम कारण बताते हैं। पहले क्वेश्चन गलत होगा ये देखिएगा। चलिए तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, जैसे अब ये क्वेश्चन दे रखा है ना, इसका आंसर बच्चे क्या लगाते हैं कि छूटते बच्चे जहां पे भी ये देखते हैं ना बैरियर रीफ लॉन्गेस्ट वर्ल्ड का, छूटते बच्चे लगाते हैं ग्रेट बैरियर रीफ, ये ऑस्ट्रेलिया का। बेटा ध्यान रखना, इसमें लॉन्गेस्ट भी बोला है और कंटिन्यूअस भी बोला, ठीक है, लॉन्गेस्ट भी बोला है और कंटिन्यूअस भी बोला है, इस वजह से इसका आंसर, ये इसका आंसर है New Caledonia barrier reef longest continuous barrier reef है पूरी दुनिया का, ठीक है। और साइज के हिसाब से भी थर्ड लार्जेस्ट रीफ है, ठीक है, साइज के हिसाब से भी थर्ड लार्जेस्ट रीफ है। और ये कहां पे लोकेटेड है, साउथ पैसिफिक में लोकेटेड है। कहां पे, साउथ पैसिफिक में लोकेटेड है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि कभी-कभी ये भी पूछा सकता है कि भाई ये बैरियर है कहां पे लोकेटेड, तो ये साउथ पैसिफिक एरिया है, जो प्रशांत महासागर है उसी एरिया में लोकेटेड है। लेकिन बैरियर रीफ मत लगाना, इसका क्वेश्चन जब आएगा ना, इसका अगर क्वेश्चन आएगा तो इसका ये क्वेश्चन आएगा लार्जेस्ट, लार्जेस्ट बैरियर रीफ, ठीक है, लॉन्गेस्ट कभी नहीं मिलेगा, लार्जेस्ट बैरियर रीफ में मिलेगा। तो लार्जेस्ट बैरियर रीफ आता है तो ग्रेट बैरियर रीफ आंसर तब लगता है, उससे पहले आप आंसर नहीं लगा सकते, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिएगा।
देखो अगर मैं मौर्य एम्पायर की बात करूं, who was the superintendent of ports, बताइएगा बेटा। मैं आपको एक चीज बता देता हूं, तीन से चार दिन तक आपकी क्लास ऐसे ही चलेगी जिसमें मैं आपको बेसिक समझाना चाहता हूं। जिसने पढ़ा हुआ है उसको भी पढ़ लेना चाहिए और जिसने नहीं पढ़ा उसके लिए तो वेल एंड गुड है, क्योंकि चार पांच दिन बाद जो मैं आपकी स्पीड में मैराथन स्टार्ट कराऊंगा ना, जो मैं 200-200 क्वेश्चन करा देता हूं आधे आधे एक घंटे में, वो बेसिक पढ़े बिना नहीं हो पाएगा। सबको बेसिक पढ़ना चाहिए। चार पांच दिन पढ़ो, उसके बाद आपकी स्पीड वाली क्लासेस भी स्टार्ट हो जाएंगे। मैं स्लो नहीं पढ़ाना चाहता, लेकिन फिर भी पढ़ाना पड़ रहा है, ठीक है। बहुत बच्चों को बेसिक की रिक्वायरमेंट अभी, ठीक है। आंसर है पतना दक्षिया, इसका आंसर है, जो कि पोर्ट की सुपरिटेंडेंस करते थे एक तरीके से, ठीक है, अध्यक्षता करते थे, उनको हम क्या कहते थे, ये कहा जाता था। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। आईएनसी का जो सूरत सेशन हुआ था 1907 में, इसको किसने हेड किया था बताइएगा। आईएनसी के अधिवेशन 1907 में कौन नेतृत्व किए थे, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा सारे के सारे बताइएगा। आईएनसी सेशन 1907। चलिए तो दोस्तों आंसर है रस बिहारी बोस के द्वारा, ठीक है। 1907 में एक स्प्लिट हुआ था, ठीक है, 1907 में एक स्प्लिट हुआ था जिसे हम कहते हैं सूरत स्प्लिट, ठीक है। सूरत स्प्लिट के समय भी आपसे ऐसे पूछा है कि कौन थे, तो रस बिहारी बोस ही थे, ठीक है। आपको क्वेश्चन इस तरीके से मिल सकता है, सूरत स्प्लिट के समय कौन थे, तो रस बिहारी बोस थे, ठीक है। ऐसे ही जो जब दोनों जुड़े थे तब कौन थे, ध्यान रखना, मुस्लिम लीग और हिंदू आईएनसी जो है जुड़े थे तब कौन थे, ये भी पता होना चाहिए। देखो ठीक है, ध्यान रखना इस समय जो है, ठीक है, सूरत स्प्लिट हुआ था, मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट का सूरत स्प्लिट इसी समय हुआ था। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर ये है रस बिहारी बोस, ठीक है। बेटा आज आठ पंद्रह पे आपकी साइंस की क्लास होगी, किसकी, साइंस की क्लास होगी, स्पेशल सेशन होगा, क्योंकि gk यहाँ पे पढ़ा के मैं आपको साइंस पढ़ाऊंगा। चार दिन लगातार यही पैटर्न चलेगा, इधर आठ से नौ, सात से आठ gk चलेगी और फिर आठ से नौ जो है साइंस चलेगी, ठीक है, ये पैटर्न रहने वाला। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताइए सिटी ऑफ तक्ष, ठीक है, तक्षकान लोकेटेड है कहाँ पे, आपने सुना होगा एक तक्षांत एग्रीमेंट, ठीक है, तक्षकांत एग्रीमेंट आपने सुना होगा, बहुत फेमस। चलिए तो इंपॉर्टेंट है। चलिए तो तक्षकान एग्रीमेंट का ऊपर अगर सवाल आता है तो आंसर क्या है, उज्बेकिस्तान इसका आंसर है। क्या आंसर है, उज्बेकिस्तान इसका आंसर है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये उज्बेकिस्तान है और ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिपब्लिक डे पे सेंट्रल एशियन कंट्रीज आने वाली हैं, एज अ चीफ गेस्ट, ठीक है। सेंट्रल एशियन कंट्रीज आने वाली है, कजाकिस्तान हो गया, किर्गिस्तान हो गया, तजाकिस्तान हो गया, तुर्कमेनिस्तान हो गया, ये पांच कंट्री जो है ये आएंगी। इस पे इसलिए क्वेश्चन आ सकता है, इनकी कैपिटल पे क्वेश्चन आ सकता है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो पांच सेंट्रल कंट्री, जो पांच सेंट्रल कंट्री, बेटा वर्ल्ड अफेयर पे मैं इन सभी का कंटेस्ट पढ़ा रहा हूं कि कौन सी पांच सेंट्रल कंट्री हैं जिनको जो है बुलाया गया है इस बार रिपब्लिक डे पे। ये सब चीजें पढ़ो, ठीक है, अपने एफर्ट्स भी लगाना स्टार्ट करो। मैं आपको रियलिटी बताता हूँ, आपको अपने एफर्ट्स जरूर लगाने चाहिए एग्जाम को क्रैक करने के लिए। जैसे आपने ये पढ़ लिया तो आपको थोड़ा सा पता आइडिया लेना चाहिए अलग से भी। पांच permanent member United Nation Security Council के कौन है जिनके पास एक्चुअली में विटो पावर है? बताइए, जिनके पास एक्चुअली में क्या है, विटो पावर है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, कौन से पांच ऐसे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट सदस्य हैं जिनके पास विटो पावर है, अगर वो किसी चीज को मना करते हैं तो वो नहीं हो सकती, ठीक है, है ना। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है इस क्वेश्चन का China, France, Russia, UK and USA, ये पांच हैं, ठीक है, परमानेंट मेंबर है विटो पावर के साथ, ठीक है। आप इधर मैपिंग में भी देख सकते हो, ठीक है, you all know this is China, Russia, UK, ठीक है, उसके बाद ये आपका, ठीक है, यूएसए है ना, और बीच में फ्रांस, ठीक है। तो ये पांच हैं जो आपको पता होना चाहिए कि ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर हैं। झूम का मतलब क्या है? बहुत सुना होगा आपने, ये एक कल्टीवेशन का टाइप है, ठीक है, कल्टीवेशन का टाइप है जो एक तरीके से कह सकते हैं खेती का प्रकार है। ये झूम कल्टीवेशन ना आज के समय में भारत होती है, आप इधर देख सकते हो झूम कल्टीवेशन एक शिफ्टिंग कल्टीवेशन का टाइप है जो हमारे भारत में आज के समय में भी होता है, एक्चुअली में नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में होता है। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट जैसे नागालैंड हो गया, इन सब जगह पे आपको झूम कल्टीवेशन आज भी देखने को मिलेगा, ठीक है। और इसको, ठीक है, ध्यान रखिएगा, लोकली कहा जाता है नॉर्थ ईस्ट में झूम, इसलिए हम स्पेशली नॉर्थ ईस्ट का वर्ड यूज करते हैं। कोई कहना कि मध्य प्रदेश में इसे क्या कहा जाता है, तो बेटा झूम कल्टीवेशन को मध्य प्रदेश में व्यवहार के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो एक्चुअली में अगर आपको झूम कल्टीवेशन का सवाल मिलेगा ना तो आपको नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट ऑप्शन में जरूर मिलेगा, क्योंकि इसका नाम झूम कल्टीवेशन जो है नॉर्थ ईस्ट में ज्यादा फेमस है। और अगर एमपी पे पूछा जाए तो एमपी में इसको व्यवहार कहते हैं, ठीक है, झूम कल्टीवेशन को। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए बेटा, शेयर करना, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
ठीक है, बेसिक एक बारी पढ़ लो। मैं सिर्फ चार दिन चाहता हूं कि आपका बेसिक स्ट्रोंग हो जाए चीजों को लेके, ठीक है। और चार दिन बचे हैं, करो इसे सात तारीख, सात, सात बजे, फिर आपका धमाकेदार मैराथन स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। दो सौ, दो सौ क्वेश्चन एक एक दिन में निपटाएंगे, ऐसे ऐसे क्वेश्चन होंगे, ठीक है। वो भी जरूरी है, ये भी जरूरी है। वेदपाला और धीमान एक बहुत बड़े जो है महान कलाकार माने जाते हैं। सवाल पूछा रहा है कौन से युग के, कौन से युग के महान कलाकार माने जाते हैं वेदपाला और धीमान। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि किस युग के, तो पाला युग के, ठीक है। पाला एज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। आप देखो पाला एज में आप सभी जानते हैं कि पाला वंश की स्थापना गोपाला के द्वारा की गई थी। अगर पाला वंश की स्थापना के बारे में पूछे तो गोपाला इसका आंसर होगा कि भाई गोपाला के द्वारा पाला वंश की स्थापना की गई थी। ये भी क्वेश्चन मिलता है, है ना। ये दो फेमस, बेटा याद रखना, कल दोपहर तीन बजे wifistudy पर होगा यूट्यूब का मैराथन, पूरा कंप्लीट कवरेज एक बार कर लेना सारे के सारे। ये जो मैं आपको इधर सौ क्वेश्चन करा रहा हूं, वहां पे दो सौ तीन सौ क्वेश्चन आराम से निपटाएंगे कल दोपहर तीन बजे, ठीक है, है ना। जरूर देखना, पूरी एक्सप्लेनेशन के साथ कंटेंट होगा, ठीक है। ये दो ग्रेटेस्ट रूलर कहाँ के हैं, ठीक है, पाला वंश से संबंधित है। आप इधर देखिएगा, जो पाला वंश है ना, आपने सुना होगा आज के समय में यूपी में, ठीक है, पाला वंश है। आप इधर देख सकते हो, ये जो लोकेशन है ना, this is the location of Pala वंश, ठीक है। आपको अगर पाला वंश कहा जाता है कि भैया कहाँ पे, तो आज के समय का यूपी है। क्वेश्चन आ चुका है इसका कि पाला वंश आज के समय कहाँ पे, तो यूपी में, ठीक है। और थोड़ा बहुत बिहार का आसपास का एरिया कवर होता है बस। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। देखिए हम सब जानते हैं कि हमारे भारतवर्ष पे सभी ब्रिटिशर्स ने राज किया है एक ना एक करके, जब पहले डच, पहले पुर्तगाली, फिर ऐसे ही फ्रा-, फ्रांसीसी, डच, सारे आए। ऐसे ही आपसे पूछा जा रहा है कि जो इंडोनेशिया था वो किसकी कॉलोनी था, इंडोनेशिया के ऊपर कौन से ब्रिटिशर्स का राज था, बताइए। इंडोनेशिया के ऊपर। ऐसे ही श्रीलंका का भी पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है, आपसे नॉर्थ अमेरिका का पूछा जा सकता है, आपसे अफ्रीका का पूछा जा सकता है, ठीक है, आपसे नियर बाय के जितने देश है ना उन सभी का, मालदीव्स का पूछा जा सकता है। तो पुर्तगालियों का राज था, बेटा ध्यान रखिएगा, इंडोनेशिया पे पुर्तगालियों का राज था, ठीक है। देखो अब इसमें जो है ना, अच्छा इसमें किस तरीके से पूछा गया, हाँ बिल्कुल सही है, ठीक है। फॉर्मर कॉलोनी के ऊपर पूछा है, former Dutch colony emerged as the independent republic of Indonesia in 1950 while East Timor remain under the पुर्तगाली। यहां पे ज्यादा फोकस ईस्ट तैमूर पे हो रहा है, तो इसका आंसर इसलिए यह है। एक और क्वेश्चन देखेगा, ये क्वेश्चन आ, ये कोई देखो, अब अब ये जो क्वेश्चन है ना, मैं चाहूंगा आप कर लो इसे, ठीक है, थोड़ा सा मुश्किल है, कर लो, क्योंकि इसमें बस सिंपल सा बोल रखा है कि आप सभी जानते हैं कि भारतवर्ष जो है गोंडवाना लैंड का हिस्सा था। किसका हिस्सा था? गोंडवाना लैंड। सवाल अब ये पूछा जा रहा है कि भारतवर्ष के साथ साथ इंडिया के साथ साथ और कौन कौन गोंडवाना लैंड में आते थे? तो आंसर क्या है कि इंडिया के साथ साथ अफ्रीका था, अफ्रीका के साथ साथ साउथ अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया भी, ठीक है। तो पूरा जो ये आपके सामने देख रहे हो ना, ये ये गोंडवाना लैंड का एरिया है जिसमें इंडिया भी है, ठीक है, ये वाला अफ्रीका भी है, साउथ अमेरिका भी है, अंटार्कटिका भी, ऑस्ट्रेलिया भी है। तो ये पांच मेजर लोकेशन है जो गोंडवाना लैंड का हिस्सा थी। क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आ सकता है इस पे, और ये बिल्कुल भी मुश्किल क्वेश्चन नहीं है दोस्तों कि अफ्रीका, अंटार्कटिका, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और साउथ अमेरिका, ये पांचों के पांचों जो है गोंडवाना लैंड का हिस्सा थे। बहुत बेसिक क्वेश्चन है, आने के चांसेस है, जरूर देख लेना है, इस पे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ये नहीं करना है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन। नालंदा महावीरा किस साइड पे लोकेटेड, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कमेंट करिएगा, कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है। चलिए दोस्तों ध्यान रखिएगा, अगर मैं नालंदा महावीरा की बात करूं तो ये बिहार में लोकेटेड है। कहां पे? बिहार में लोकेटेड है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है, बिहार में। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। अब ये नालंदा, ठीक है, महावीर की लार्जेस्ट बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री है जो एंशिएंट मगध एम्पायर के समय में थी। बड़ी बेसिक सी बात है, बिहार में लोकेटेड थी, ठीक है, मतलब बुद्धिस्ट एम्पायर की, बुद्धिस्ट की एक मोनेस्ट्री थी, ठीक है, फेमस है, ठीक है, फेमस वन है। एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप इसे ज्वाइन कर लेना सो that कि आप इसका पीडीएफ भी ले सको, और आप चार दिन तो लगातार इस क्लास में पढ़ो कि आपकी बेसिक स्ट्रोंग हो जाए। बेसिक स्ट्रोंग कर लो, एडवांस अपने आप हो जाएगा, ठीक है, फिर आपको एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। स्टडी ऑफ लैंड फॉर्म को हम क्या कहते हैं, कुछ चुनिंदा क्वेश्चन आपको मैं यहाँ पे करा रहा हूं जिसकी एक्सप्लेनेशन जरूरी है, ठीक है। static gk की कोई एक्सप्लेनेशन नहीं चाहिए होती, वो मैं आपको पूरी स्पीड में करा दूंगा। gk की एक्सप्लेनेशन एक्चुअली में चाहिए आपको, वो जरूर करो। स्टडी ऑफ लैंड फॉर्म जो है इसे हम क्या कहते हैं बताइए, इसमें से किसे हम स्टडी ऑफ लैंड फॉर्म कहते हैं?
जैसे लैंडफॉर्म अलग अलग तरीके के, ठीक है, मान लो आपका जो लैंडफॉर्म है वो प्लेन लैंडफॉर्म है, ठीक है, और उसके अलावा बहुत सारे जियोमॉर्फोलॉजी कहा जाता है, ठीक है, स्टडी ऑफ लैंडफॉर्म को जियोमॉर्फोलॉजी कहा जाता है। कि जैसे हमारा अर्थ के जो सरफेस हैं वो अलग अलग चीजों से बने हुए हैं, सेडिमेंट से बना हुआ, कुछ कुछ और किसी चीजों से बना हुआ है, इन सभी की स्टडी को हम कहते हैं जियोमॉर्फोलॉजी, ठीक है। भारत रत्न पहली बार किन्हें मिला था? First recipient of Bharat Ratna, बताइए। भारत रत्न सबसे आसान क्वेश्चन आ गए, ठीक है, बहुत आसान क्वेश्चन आ गया कि भारत रत्न सबसे पहली बार किन्हें मिला था, कमेंट करेगा, है ना। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, पहली बार भारत रत्न सीवी रमन जी को मिला था। सीवी रमन इतने प्रसिद्ध हैं कि इनके ऊपर और ना कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो आपको पता होनी चाहिए। पहली बार भारत रत्न मिला सीवी रमन को 1954 में, पहली इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है। और उसी समय में देखो 1944 में ही जो है सी राजगोपालाचार्य को भी मिला था। He was the first governor general of free India, ठीक है। और डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को भी मिला था, ठीक है। He was the second president and first vice president of India, है ना। तो ध्यान रखिएगा ये सब चीजें हैं, लेकिन सबसे पहला अवार्ड सीवी रमन का ही माना जाता है, ठीक है। सबसे पहला अवार्ड सीवी रमन का ही माना जाता है कि सीवी रमन को मिला था। अगर आपको ये ऑप्शन मिल रहे हैं इतने सारे, आपको इधर सी राजगोपालाचार्य भी मिला है, लेकिन आप आंसर सीवी रमन ही लगाएंगे, ठीक है। आंसर जो है सीवी रमन ही लगाएंगे, ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिएगा। इस क्वेश्चन का सीवी रमन का भी देख लेते हैं, इनको नोबेल पुरस्कार मिला था 1930 में, ठीक है, 1930 में, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन सीवी रमन का फुल फॉर्म चंद्रशेखर वेंकट रमना है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। हमारे भारत में कितने ऐसे प्रधानमंत्री रहे हैं जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका टिल डेट, अभी तक की अगर मैं बात करूं तो कितने ऐसे प्रधानमंत्री रहे हैं जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका? कमेंट करें, बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन टिल डेट की अगर पूछा जाए। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा? इस क्वेश्चन का आंसर है, ध्यान रखें अभी भी सात हैं, ठीक है, तीन बताने वालों बेटा सात हैं पूरे, मैं आपको लिस्ट डाउन कर देता हूं। सबसे पहला भारत रत्न मिला था जवाहरलाल नेहरू जी को, ठीक है, उसके बाद इंदिरा गांधी जी को, फिर राजीव गांधी, फिर मोरारजी देसाई, फिर लाल बहादुर शास्त्री एंड फिर गुलजारी लाल नंदा। और उसके बाद जो सातवां और लेटेस्ट वन है, seventh and the latest one, final कह सकते हैं कि अभी तक लास्ट यही है कि लास्ट अटल बिहारी वाजपेयी जो हैं, अटल बिहारी वाजपेयी जो है उन्हें मिला, ठीक है।
तो सात है टोटल, नाम भी याद रखो। ये इसलिए आपको अभी मैं बेसिक समझा दे रहा हूं एक बारी कि आपको समझ रहे कि हाँ यार सात हैं। अब इनके बारे में अलग अलग, इंदिरा गांधी जी के बारे में अलग सवाल आ जाए, मोरारजी देसाई जी के लिए अलग सवाल आ जाए, वो मैं आपको हंड्रेड परसेंट पढ़ाऊंगा, ठीक है, वो मैं आपको हंड्रेड परसेंट पढ़ाऊंगा। स्पीडी सीरीज स्टार्ट होंगी आपकी चार से पांच दिन बाद। पहले बेसिक हंड्रेड परसेंट बेसिक करो चार दिन तक, ठीक है, लगातार। बड़ा प्यारा बेसिक सा क्वेश्चन है, समझना जरूरी, समझिए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखिए किसी भी यूनाइटेड नेशन में कोई भी मुद्दा उठता है, कोई भी मुद्दा उठे, उस मुद्दे को, ठीक है, उस डिसीजन को मान्य करने के लिए कितने पॉजिटिव वोट होने चाहिए, कितने पॉजिटिव वोट होने चाहिए, प्लस एक भी विट्टो नहीं होने चाहिए। ये कंपलसरी कंडीशन है। यूनाइटेड नेशन में कोई भी डिसीजन को ओके तभी कहा जाता है जब उसमें कितने पॉजिटिव वोट हो, नो पॉजिटिव वोट हो। कितने? नाइन पॉजिटिव वोट होने चाहिए, कि मतलब नो पॉजिटिव वोट आपको मिल गए, ठीक है, डिसीजन तभी होगा। या यानी एक कंपलसरी कंडीशन और, नो विट्टो, कोई भी विट्टो नहीं लगी होनी चाहिए। जो परमानेंट मेंबर है उन्होंने कोई विट्टो ना लगाई हो और नो पॉजिटिव वोट मिले हो, तब जाके वो डिसीजन जो है मैटर जो है करेगा, उसके अलावा नहीं कर सकता। तो नो पॉजिटिव वोट होने चाहिए और परमानेंट मेंबर्स के द्वारा एक भी परमानेंट मेंबर ने विट्टो नहीं लगाई होनी चाहिए, ठीक है। एक विट्टो लगने पे नो पॉजिटिव बेकार हो जाएंगे, ठीक है। चलिए, तो इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है यूनाइटेड नेशन का, ठीक है। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है ये भी, है ना। ये ऐसे क्वेश्चन है जो अभी तक मैंने आपको पढ़ाए नहीं है, एक बार ही तसल्ली से ये पढ़ लेते हैं, फिर तो स्पीड में हो गई सब कुछ। How many times the sun is heavier than the earth. देखो वैसे तो सन सबसे ज्यादा हैवियर है ही है, लेकिन यार अर्थ से कितना ज्यादा है, ये कंपैरिजन में क्वेश्चन आ जाए तो क्या आंसर दोगे, ठीक है। अगर इस कंपैरिजन में क्वेश्चन आ जाए तो क्या आंसर दोगे, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो दोस्तों ध्यान रखना, इस क्वेश्चन का आंसर है कि उसमें अगर साइज की बात करी जाए तो भैया अर्थ से ना सन पता है कितना है, इतने थाउजेंड टाइम्स जो है, ठीक है, इतने थाउजेंड लैक्स टाइम्स जो है ये बड़ा है, जो हैवी है।
ठीक है, इस टाइप का भी क्वेश्चन मिल सकता है आपको। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, वैसे ये बहुत बेसिक सी बात है, अगर बाय टाइम्स अगर पूछा जाए रफली 109 टाइम्स है, ठीक है, ठीक है, अगर ये पूछा है, आप देख सकते हो यार अर्थ और सन में बहुत ज्यादा फर्क है, ठीक है, बहुत ज्यादा फर्क है, वन, ठीक है, वन जीरो नाइन टाइम्स आप कह सकते हो, ये भी आपको ऑप्शन में मिल सकता है, ठीक है, है ना। और पूरे ब्रह्मांड का अर्थ वैसे भी 99.8% होल्ड करता है, पूरा मास अगर देखा जाए ना, जो अपना पूरा सोलर सिस्टम है उसका इतना है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। हाँ जी, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, इसका भी आप कंसेप्ट आज समझ ही लो, क्योंकि बहुत बार सिर्फ ऐसे ही क्वेश्चन कराया है। मान लो ये कॉन्टिनेंट है अफ्रीका का, ठीक है, अगर मैं इवन इंडिया की भी बात करूं, इवन इंडिया की भी अगर मैं वेस्ट की बात करूं, हमेशा हर एक कॉन्टिनेंट के वेस्ट में डेजर्ट होता है। कभी भी देखना किसी भी कॉन्टिनेंट के वेस्ट में हमेशा आपको डेजर्ट ही मिलेगा, रेगिस्तान। भारत के भी वेस्ट में राजस्थान पड़ता है, वहां पे रेगिस्तान है। साउथ अफ्रीका में भी पूरा रेगिस्तान है, ऑस्ट्रेलिया के भी वेस्ट में पूरा रेगिस्तान है। तो कभी भी किसी के भी कॉन्टिनेंट के वेस्ट में आपको रेगिस्तान ही मिलेगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। इसका कारण है कुछ, इसका कारण है ईस्टर्ली विंड्स, ठीक है। ईस्टर्ली विंड्स जो है आती तो है, ठीक है, लेकिन ठीक है does not carry the wind with moisture. Wind तो है लेकिन उसमें मॉइस्चर नहीं है, और जहां पे मॉइस्चर नहीं होगा वहां पे यार बारिश नहीं हो सकती, मरुस्थल तो अपने आप हो जाएगा, ठीक है। दिमाग में रखिएगा, ईस्टर्ली विंड्स जो आती है वो विंड तो है लेकिन उनके अंदर मॉइस्चर नहीं है। हमेशा वेस्ट की तरफ जो है ईस्टर्ली विंड्स आते हैं जिनके अंदर मॉइस्चर होता नहीं है। पता है नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज की स्थापना कौन से वर्ष में हुई थी? कमेंट करिएगा आंसर क्या। मैंने ऊपर साइंस का लिंक भी लगाया है, ठीक है, क्योंकि साइंस का लिंक जरूरी है बेटा, साइंस की ये क्लास होगी हंड्रेड परसेंट। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, ध्यान रखिएगा 1992 इसका आंसर है कि नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज 1992, ठीक है। There are six minorities in India. हमारे भारत में जो माइनॉरिटीज है उसका भी पता होना चाहिए कि पहला है Muslim minority, Christian minority, Sikh minority, Buddhist, Parsis and Jain, ठीक है। ये माइनॉरिटीज है, टोटल छह माइनॉरिटीज, ठीक है। और माइनॉरिटीज जो है नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज जो है किस एक्ट के तहत बनाया गया? 1992। कोई कहेगा सर 1992 एक्ट दे रखा है इधर, तो बस वही तो है, एक्ट के थ्रू ही तो बनेगा वो, ठीक है, एक्ट के थ्रू ही तो बनेगा, तभी तो एक्ट इसमें लिखा हुआ, ठीक है। तो छह माइनॉरिटीज हैं 1992 एक्ट के तहत, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है।
चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? भारत के फर्स्ट आईसीएस ऑफिसर कौन थे? कमेंट करेगा, भारत के पहले आईसीएस ऑफिसर कौन थे? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। भारत के जो पहले आईसीएस ऑफिसर थे वो कौन थे? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है कि जो भारत के पहले आईसीएस ऑफिसर थे वो कौन थे। ध्यान रखिए, कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक है। सत्येंद्र नाथ टैगोर इसका आंसर है, ठीक है, सत्येंद्र नाथ टैगोर इसका आंसर है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये सत्येंद्र नाथ टैगोर हैं, ये रविंद्रनाथ टैगोर जी के ब्रदर थे, ठीक है, है ना। फर्स्ट इंडियन है जिन्होंने इंडियन सिविल सर्विसेज 1864 में क्रैक किया था, 1864 में, ठीक है। और ये जो है एक व्यक्ति थे मोहन घोष, उनके दोस्त मित्र भी थे, ठीक है। उसके देखो यार, सिविल सर्विसेज ना उस समय में भारत में नहीं होता था पेपर की भारत में बैठे बैठे उन्होंने पेपर दे लिया। सिविल सर्विसेज का एग्जाम उस समय कहां पे होता था? इंग्लैंड में होता था। ये इंग्लैंड गए थे, इंग्लैंड में जाके इन्होंने पेपर क्रैक किया था, जो मतलब सबसे कठिन हो सकता है, जो सबसे कठिन हो सकता था ना उस समय यही था कि एक व्यक्ति भारत से इंग्लैंड गया है और सिविल सर्विसेज का एग्जाम देने, कितनी आयु में? आयु थी 19, एज 19, इससे भी कम थी शायद, ठीक है, इससे भी कम थी क्योंकि इससे कम एज में ही होता था। Where the first Buddhist council held, answer क्या इस क्वेश्चन का जल्दी से बताएगा। पहली बौद्ध काउंसिल कहां पे हुई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करेगा। बेटा चार दिन लगातार ये क्लास चलेगी सात बजे प्रॉपर बेसिक के लिए, सिर्फ बेसिक के लिए कह रहा हूं, day one, day two, day three और डे फोर, पांचवा दिन भी हो सकता है। जब आप बेसिक समझ लोगे उसके बाद मैं एडवांस क्लास भी सात बजे ही चलाऊंगा, जिसमें मैं आपको 200 क्वेश्चन डेली कराऊंगा, ठीक है। ये अपना टारगेट है, हम उस हिसाब से करेंगे तो ज्यादा फायदा होगा, ध्यान रखिएगा शाम को सात बजे। इसलिए साइंस की क्लास भी लगाइए आपकी। राजगिरा इसका आंसर है। समझ लो कि जो पहली बौद्ध काउंसिल हुई थी राजगिरा में हुई थी। इस बौद्ध काउंसिल को पैटर्नाइज किया था अजात शत्रु, ठीक, किसके द्वारा? अजात शत्रु ने इसे पैटर्नाइज किया था, ठीक है। और ऐसे ही आपसे देखो यार, राजगिरा फर्स्ट पूछा गया है तो मैं आपको लिख ही देता हूं कि पहला राजगिरा है, ठीक है। तो ये काउंसिल जो है अजात शत्रु के द्वारा करवाएगी। ये जो व्यक्ति हैं अजात, ठीक है, शत्रु थे, जिनके द्वारा करवाएगी। ऐसे ही आपको सेकंड का पूछा है तो वैशाली है, एक काल सोका के द्वारा करवाई थी, काल सोका, ये काल सोका।
ऐसे ही आपसे थर्ड का पूछा रहा है बेटा, साइंस की क्लास होगी आठ बजे, इसी के जस्ट बाद सात से आठ gk पढ़ेंगे और आठ से नौ जो है साइंस पढ़ेंगे। लगातार दो क्लासेस होंगी डेली चार दिन तक। वैशाली काल शुक्र उसके बाद, ठीक है। इधर ध्यान रखना कि ये पाटलिपुत्र में थर्ड हुई थी, पाटलिपुत्र, ठीक है, अशोका के समय में, अशोका पैटर्नाइज जिन्होंने किया था उनके नाम लिख रहा हूं। और जो चौथा था, जो फोर्थ वन था, ध्यान रखिएगा ये कश्मीर था, कश्मीर या कह लो या कुंडल वनम कह लो, ठीक, किसके समय में बताइएगा, कनिष्क के समय में, कनिष्क के समय। ये चार हैं, ठीक है, आरवीपी के ए के ए के, ठीक है, आरवीपी के ए के ए के, याद रख लेना ट्रिक। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, पहली बंगाली न्यूज़पेपर, देखो भारत की पहली न्यूज़पेपर जो है बंगाली भाषा में ही लिखी गई थी। सिंपल सी बात कहूंगा कि भारत की जो पहली न्यूज़पेपर है वो बंगाली भाषा में ही आई थी, है ना बेटा। सर एमपीए के लिए किसी बुक का नाम बताइए। आप पहले चार दिन तक, ठीक है, पूरा बेसिक पढ़िए, ठीक है, है ना, तो चार दिन तक पूरा बेसिक पढ़िए, ठीक है बेटा। डियर अमृत, अमृता, मैं आपको बता रहा हूं बहुत सारी चीजें मिस कर दोगे जो कि मैं बाद में रिपीट भी नहीं कराऊंगा, ठीक है। अमृत गुप्ता नाम है ना, ठीक है। चार दिन में बहुत चीजें मिस करोगे जो मैं रिपीट बिल्कुल नहीं कराऊंगा, इस चीज की मैं श्योरिटी दे दूंगा। देखो बंगाल गैजेट जो है ये समाचार दर्पण था, ये भारत का पहला न्यूज़पेपर भी था और ध्यान रखिएगा बंगाली न्यूज़पेपर था, ठीक है, बड़ा ही आसान है। और जो हिक्की थे उनके द्वारा जो है लॉन्च किया गया था। ये क्वेश्चन नहीं करना, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। एजुके देखो ब्रिटिश सरकार ने हमारे भारत में बहुत सी चीजों में सुधार भी लाया, जैसे एजुकेशन की फील्ड में उन्होंने पहला फाइनेंशियल एलोकेशन दिया था। कौन से समय, कौन से एक्ट के तहत ब्रिटिश सरकार ने पहला फाइनेंशियल एलोकेशन दिया था? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, चार्टर एक्ट ऑफ 1813, ठीक है, चार्टर एक्ट ऑफ 1813, ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बच्चों को मैंने ऐसी आदत डाल दी है कि एक मिनट में चार क्वेश्चन हो सकते हैं, तो बच्चों से बर्दाश्त नहीं हो रहा कि सर दो मिनट में एक क्वेश्चन क्यों करा रहे हैं, ठीक है। ये आप बस इतना समझ लो आपके भले के लिए करा रहा हूं, नहीं तो मेरा हाथ इस समय ऐसे और ऐसे ही चलने वालों में से है। आपके भले के लिए मैं थोड़ा सा स्लो पढ़ा रहा हूं अभी, जरूरी है कुछ चीजें कि भाई पहला फाइनेंशियल एलोकेशन एजुकेशन को चार्टर एक्ट 1813 में मिला था। देखिए इन्होंने जो चार्टर एक्ट डाला था ना 1813 का, एजुकेशन फाइनेंशियल एलोकेशन दिया था, वो बेसिकली लिटरेचर और साइंस के लिए दिया था। क्वेश्चन आ चुका है इस पे कि कौन से सब्जेक्ट को पढ़ाने के लिए, पहला लिटरेचर, ठीक है, और दूसरा साइंस, ठीक है, दूसरा साइंस, इन दो को। और कोई कभी कभी ना ये भी पूछ लेता है कि भैया ये जो फाइनेंशियल एलोकेशन आया था, ये फाइनेंशियल एलोकेशन कितने रुपए का था। आज के समय में एक लाख की किताबें तक नहीं आ सकती दो स्कूलों की, सिंपल सी बात। और उस समय पूरे भारतवर्ष के लिए एक लाख का फाइनेंशियल जो है, ठीक है, एलोकेशन दिया गया था पहली बार। तो एक लाख जो है फाइनेंशियल एलोकेशन था, क्वेश्चन आ चुका है। ये सब छोटी छोटी बातें, क्योंकि अगर मैं स्पीड में बढ़ाऊंगा ना, मैं बस इतना ही कहूंगा, ये देखो क्वेश्चन भैया, ये देखो आंसर, आप ये दो चीजें मिस कर दोगे ना, पेपर में इसमें से आ गया तो फिर दिक्कत आपको, ठीक है। मैं चाहता नहीं हूं आप मिस करो। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, फॉर व्हाट ड्यूरेशन। देखो इलेक्शन राज्यसभा के जो होते हैं तो उसमें सदस्य छह साल के लिए चुने जाते हैं, ये आसान क्वेश्चन है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डिटेल जान लेना कि जो राज्यसभा में परमानेंट हाउस है, इसके जो सदस्य सिलेक्ट होते हैं ना, वो इनडायरेक्टली सिलेक्ट होते हैं, पहली बात, ठीक है। जो इनका सिलेक्शन होता है ना, अप्रत्यक्ष चुनाव होता है हमेशा, प्रत्यक्ष चुनाव नहीं होते। राज्यसभा के सदस्य अप्रत्यक्ष चुनाव से चुने जाते हैं, लोकसभा के सदस्य जो है प्रत्यक्ष चुनाव से चुने जाते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। डायरेक्ट लोकसभा है और इनडायरेक्ट अप्रत्यक्ष जो है राज्यसभा है। इनका जो सिस्टम है वो है first past the post system, कि भैया जो सबसे आगे वो जीत गया, वो बन गया एमपी, ठीक है। और इनका सिस्टम है proportional representation by single transferable vote. ये जो आपके सामने लिखा हुआ ये सिस्टम है इनको चुनने का, ये इनडायरेक्ट मेथड है, प्रोपोर्शनल सिस्टम है। ये छह साल के लिए चुने जाते हैं, ये पांच साल के लिए चुने जाते हैं। ये लोकसभा और राज्यसभा का डिफरेंस है, ठीक है, इलेक्शन डिफरेंस है जो आपको पता होना चाहिए कि first past the post system है, और ये जो है दोस्तों proportional representation by single transferable method का वो तरीका है, ठीक है। तो ये दोनों का ध्यान रखना, छह और पांच का ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। ये आपका अस्थाई जो है सदन है, स्थायी सदन है। एक और क्वेश्चन देखिए, चलिए एक और क्वेश्चन बेटा, आठ पंद्रह पे साइंस की क्लास होगी, एक स्ट्रक्चर तरीके से पांच दिन पढ़ लो, मैं आपको बता रहा हूं आपको बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है। साइंस पढ़ो, gk पढ़ो दो घंटे में, ठीक है। बताइए म्यांमार की कैपिटल क्या है? ये तो आसान है, नेपतिब जो है ये म्यांमार की कैपिटल है, कोई ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन है नहीं, ठीक है।
तो आसान है, ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। म्यांमार के ऊपर ये लिखा हुआ है इसकी कैपिटल, ठीक है, आसान ही क्वेश्चन है, कभी कभी आ सकता है, ठीक है, है ना। तो कभी कभी ऐसे क्वेश्चन मिलते हैं, इसका कैपिटल के साथ साथ करेंसी पूछा जाए तो करेंसी भी ध्यान रखना, क्या करेंसी है इसकी, करेंसी अगर आपसे पूछा जाए तो क्या इसकी करेंसी भी होगी, करेंसी, ठीक है। बताइए which of the following inscription related to Satavahana period, इसमें से कौन से शिलालेख जो है सतवाना पीरियड से संबंधित है, कमेंट करिएगा। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, आंसर क्या इस क्वेश्चन का। चलिए तो दोस्तों ध्यान रखना, अगर आपसे इस तरीके का सवाल आपसे पूछता है कि भैया सतवाना पीरियड के समय में शिलालेख कौन से थे, तो आंसर क्या है ध्यान रखिएगा, दोनों हैं, ठीक है, नानाघाट भी और नासिक भी, ठीक है। नासिक आप सभी जानते हो शहर है आज के समय का भी ना, तो शहर पे भी क्वेश्चन आपको मिल ही सकता है वैसे तो, ठीक है। तो ये दो हैं शिलालेख, आप इधर देख लो, ठीक। घाटी जितनी भी है ना मुंबई, आप सिंपल इतना सा दिमाग में रखो कि जो सतवाना एम्पायर था ना, ठीक है, ये अंपायर महाराष्ट्र है आज का, आज का महाराष्ट्र है, सतवाना एम्पायर आज का महाराष्ट्र है। जितनी भी घाट हैं फेमस, नासिक शहर है, ये सब सतवाना पीरियड का हिस्सा रहा है, सतवाना एम्पायर का हिस्सा रहा है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ग्राम सभा। देखो अब ग्राम सभा का मतलब क्या होता है, ठीक है, मैं बता रहा हूं, मैं इसमें से कोई भी क्वेश्चन चार दिन बाद नहीं कराऊंगा, इस चीज की मैं अश्योरिटी लेता हूं, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपका बेस बन सकते हैं किसी दूसरे क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। अब जैसे ये ग्राम सभा है, ये पूरा पंचायती राज का बेस है, पंचायत सिस्टम का बेस है कि जितने भी जो पंचायत में इलेक्शन होते हैं ना वो ग्राम सभा से ही होते हैं। अब ग्राम सभा का मतलब क्या है ये पता हो तो आपको पंचायत समझ आए। ग्राम सभा का मतलब है कि वो व्यक्ति जो पंचायत के इलेक्शन में वोट डालेगा, ठीक है, वो व्यक्ति जो पंचायत के इलेक्शन में वोट डालेगा। अब सारे बच्चे भी बता रहे हो पॉपुलेशन ऑफ विलेज। अब भैया उस गांव में कोई ऐसा व्यक्ति है, बच्चे हैं, एक एक दो दो साल के बच्चे हैं, पॉपुलेशन में आते हैं, वोट देने जाएंगे क्या? मुझे बताओ, दो दो साल के, एक एक साल के बच्चे, एक महीने का बच्चा है पॉपुलेशन में तो वो भी आएगा, वोट देने जाएगा क्या? नहीं देने जाएगा। तो इसका कंसेप्ट है कि भैया ये पॉपुलेशन नहीं है, ये वो व्यक्ति हैं जो वोट देने वाले हैं पंचायत में। Electoral college of the panchayat, ठीक है, ध्यान रखना, ना बी बता सकते हो और कुछ तो बता सकते नहीं हो, ठीक है। तो ये चीजें रट्टे मारी हुई चीजें नहीं होंगी, ठीक है, ध्यान रखना। पर्सन जो कि रजिस्टर किया गया है वो विलेज की किसी भी इलेक्शन में वोट दे सकता है, विलेज लेवल, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। एक बहुत बड़े विद्वान थे, ठीक है, जिनका नाम था यज्ञवाल्क्य, ये विद्वान का नाम है, और इनको कंपटीशन दिया था एक व्यक्ति ने, ठीक है, वो भी मतलब विद्वान थे, इतने प्रसिद्ध नहीं थे लेकिन विद्वान थे, ठीक है। तो वो थे मैत्री और गार्गी में से कौन, गार्गी, ठीक है, दिमाग पे रखना ये है, ठीक है, दिमाग पे रखिएगा। और ये एक्चुअली में आप समझ ही सकते हैं Gargi as one of the, ठीक है, डिस्पेंट ऑफ द डिबेट, ठीक है। इन्होंने स्कॉलर जो है यशगाना के साथ कंपटीशन किया था, ठीक है, ज्ञान में, ठीक है, बहुत फेमस नाम। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, मैं श्योरिटी देता हूं ये चार दिन के कंटेंट की पीडीएफ मैं डालूंगा वर्ल्ड अफेयर्स की वीडियो के साथ, ठीक है। तो ये पीडीएफ आपको मिलेगी इसी टेलीग्राम चैनल पे हंड्रेड परसेंट। अब ये क्वेश्चन कर लो तो ज्यादा बढ़िया रहेगा, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन लंबा होने से कुछ भी नहीं है, समझ आना चाहिए तो आपको एक यूनिक चीज पता चलेगी। हमारे भारत में सारी जगह पेरेंटल जो है सिस्टम चलता है कि पहले अगर फादर है तो फादर के बाद सन एंड सन के बाद अगेन सन, है ना, ये सिस्टम है बेसिकली। जो लीनियर सिस्टम है, इनहेरिटेंस का सिस्टम है, एक खानदानी प्रथा जिसे हम कहते हैं। एक यूनियन टेरिटरी या लोकेशन बताइए जहां पे जो सिस्टम है वो मैटर लाइन का है, ठीक है, women then daughter then women then daughter, इस तरीके से चलता है। ये कहां पर है ध्यान रखना, ये बहुत यूनिक है, ये सिर्फ और सिर्फ हमारे भारत में मेघालय में है, ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ कहां पे, मेघालय में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है कि भैया मेघालय की ज्यादातर ट्राइबल पॉपुलेशन इस इनहेरिटेंस सिस्टम को मानती है, ठीक है। मेघालय की ज्यादातर ट्राइबल पॉपुलेशन, जनजातीय आदिवासी जो हैं, इस सिस्टम को मानते हैं, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का answer, when did Soviet Union, आप सभी जानते हैं कि पहले किसी समय में यूएसएसआर वर्ड यूज किया जाता था, आज के समय में रशिया अलग है और बड़े बड़े देश हैं जो यूएसएसआर से डिवाइड हुए हैं। पंद्रह जो है इंडिपेंडेंट रिपब्लिक बने हैं यूएसएसआर को तोड़ के, कौन से वर्ष में, 1991 में, ठीक है, ये डिसइंटीग्रेशन हुआ था 1991 में, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, चलिए, तो ये है, मैं पूरा डिटेल में बताता हूं, ठीक है।
बच्चे घबरा रहे हो कि ये इतना कुछ लिखा हुआ है याद करना है, मैं आपको बताऊं किताबें पढ़ने से बढ़िया है, याद कर लो यहां से। 1991 में डिसइंटीग्रेशन हुआ, 15 रिपब्लिक बने, गणतंत्र यानी कि अपने अपने खुद इंडिपेंडेंट, और ये 15 गणतंत्र हैं आपके सामने, ठीक है, ये 15 गणतंत्र हैं आपके सामने, जिसमें सबसे बड़ा गणतंत्र जिसे हम कहते हैं रशिया, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, रशिया कहते हैं, ठीक है, दिमाग को रखिए, जिसे हम कहते हैं रशिया, जो कि 15 रिपब्लिक्स में डिवाइड हुआ था, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना। चलिए इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, क्वेश्चन आने के चांसेस है। अब इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट बात क्या है कि आप इधर देख रहे हो तीन नाम, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Turkmenistan, Tajikistan, Uzbekistan, Central Asian countries हैं। 100% क्वेश्चन आ सकता है कि सेंट्रल एशियन कंट्रीज किससे डिवाइड हुई हैं, ठीक है, याद रखना यूएसएसआर से ही डिवाइड हुई हैं। सेंट्रल एशियन कंट्री किससे डिवाइड हुई है, यूएसएसआर का ही हिस्सा था सेंट्रल एशियन कंट्री, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें से कौन से समुद्र में खारापन सबसे ज्यादा, हाईएस्ट सैलिनिटी है? ऊपर लिंक दे रखा है साइंस की क्लास का, ठीक है, मैं अश्योरिटी देता हूं 4 दिन जो साइंस पढ़ाऊंगा उससे ज्यादा साइंस कहीं नहीं पूछता। बेस बना लो साइंस का, gk का, उसके बाद पढ़ो चीजों को, ठीक है, एक महीने में कवर हो जाएगा दोनों, लेकिन बेस तो बना लो। डेड सी इसका आंसर है, ठीक है, डेड सी इसका आंसर है। डेड सी जो है ये सबसे ज्यादा सैलिनिटी है। सैलिनिटी का मतलब ऐसा नहीं कि मतलब इस डेड सी में अगर कोई व्यक्ति जाएगा तो बस खत्म है, ऐसा कुछ भी नहीं है। सैलिनिटी का बस एक लेवल है कि 342 ग्राम पर जो है इसका है, मतलब कह सकते हैं 34.2% सैलिनिटी है इस सी में, ठीक है। और ठीक है, डेफिनेटली फायदा ही है, सोल्ट है, काम ही आएगा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, बलवंत राय मेहता कमेटी किससे संबंधित, कमेंट करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, है ना। देखो यार, बलवंत राय मेहता कमेटी में आपको इसमें ना 4-5 कमेटी बताता हूं, मैं बता रहा हूं। एक बलवंत राय मेहता कमेटी, एक तो आपके सामने लिखी है, एक अशोक मेहता कमेटी, ठीक है, एक एल एम सिंघवी कमेटी, ठीक है। ये तो तीन कमेटी आप याद ही रखो ना, ये तीनों की तीनों कमेटी किससे संबंधित है, पंचायती राज से संबंधित है। तीनों की तीनों जो है, एक वीके राव भी याद रख लेना, वीके राव कमेटी जो है ना ये भी आ सकता है, वीके राव कमेटी। ये चार कमेटी याद रखो। आपको मे बी सिर्फ और सिर्फ आपको पंचायती राज का बलवंत राय पता है, आपसे अशोक मेहता भी पूछा जा सकता है, आपसे वीके राव भी पूछा जा सकता है, आपसे एल एन सिंघवी भी पूछा जा सकता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने के चांसेस है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ये बलवंत राय है, इन्होंने पंचायती राज से संबंधित जो है कमेटी के नेतृत्व किया था, ठीक है। उसके बाद ही थ्री टायर सिस्टम हमारे भारत में आया था, ठीक है, ध्यान रखना, उसके बाद ही थ्री टायर सिस्टम हमारे भारत में आया था। एक और क्वेश्चन देखिए, कमेंट करिएगा, ये क्वेश्चन नहीं करना, पंचायती राज का ही कंसेप्ट है। एक और क्वेश्चन, बड़ा अच्छा क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन। ध्यान रखिएगा, इसका तीन गुना कंटेंट पढ़ना है कल। कोई कहे चार दिन में बेसिक हो जाए, बिल्कुल नहीं हो सकता। कल दोपहर को तीन बजे आपको wifistudy पे आना पड़ेगा इसको और कवर करने के लिए। अगर आपको बेसिक स्ट्रॉन्ग करना है चार दिन में, तो कल दोपहर को तीन बजे wifistudy पे जरूर पढ़िएगा। इसी का ही एक कंटेंट आएगा जो दो घंटे का होगा। सात बजे तो क्लास होगी होगी, ठीक है, लेकिन दोपहर तीन बजे भी कंटेंट रखा है यही वाला, जो कि हम डबल कर देंगे कंटेंट को एक ही दिन में, तीन चार बार पढ़, तीन चार जो है जॉब कवरेज हो जाएगा तीन चार घंटे में। बताइए कौन सा रॉक एडिक्ट है जो इस बारे में बताता है कि अशोका ने बौद्ध धर्म को अपनाया था, कौन से शिलालेख में यह दे रखा है? देखो, कलिंग की वॉर के बाद अशोका ने बौद्ध धर्म को अपनाया और वो बाबर जो रॉक एडिक्ट है इसमें दे रखा है, ठीक है, किसमें दे रखा है कि बाबर रॉक एडिक्ट में इस चीज की इंफॉर्मेशन दे रखी है कि अशोका ने बौद्ध धर्म को अपनाया था, ठीक है, कि उन्होंने बुद्धा, संघा और धामा तीन जो है प्रिंसिपल हैं इनको फॉलो किया। ये तीन प्रिंसिपल के बारे में भी लिखा हुआ है कि बुद्धा, संघा और धामा, इन तीन जो है प्रिंसिपल को फॉलो किया था किन्होंने, अशोका ने, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बेटा, ऊपर लिंक दे रखा है, साइंस की क्लास में कौन कौन जुड़ने वाला है, कौन कौन अभी साइंस का कवरेज करने वाला है, ध्यान रखिएगा साइंस का कवरेज भी कुछ ऐसा ही होगा, साइंस का कवरेज भी कुछ ऐसा ही होगा, समझ लो। इसके जस्ट बाद ये क्लास एंड होते ही साइंस की क्लास है, दो घंटे एक तरीके से कॉम्प्लेक्स फॉर्म में पढ़ लो, आपकी gk और साइंस चार दिन में बेसिक से कवर होगी, चार दिन में, ठीक है, ध्यान रखिएगा बेसिक से कवर होगी। अभी क्लास है आठ पंद्रह में, ये मेरा रेफर कोड है लाइव अमन, ये यूज कर लेना ओपन करने के लिए क्लास को, live Aman refer code use कर लेना ओपन करने के लिए क्लास, ऊपर लिंक दे रखा है साइंस के नाम से। स्यूज कैनाल किसे कनेक्ट करता है, बताइए, स्यूज कैनाल किसे कनेक्ट करता है? इस क्वेश्चन का आंसर है साइंस का एक अच्छा कंटेंट रखा है, पेपर में आने लायक कंटेंट, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, रेड सी और मेडिटेरेनियन सी को कनेक्ट करता है। स्यूज कैनाल वैसे भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस पे क्वेश्चन आ सकता है कि भैया ये जो जैसे आप देख रहे हो ना स्यूज कैनाल है क्या, स्यूज कनाल कुछ नेचुरल नहीं है, ये आर्टिफिशियली बनाया गया है, ठीक है। ये जो लोकेशन आप देख रहे हो ये एक्चुअली स्यूज कनाल है। ये इतना टाइम डिस्टेंस को कम कर रहा है, अगर आप सोच लो पूरे कॉन्टिनेंट को घूम के जाना हो तो कितना समय लग जाए। ये स्यूज कनाल बनाई गई डायरेक्ट इधर से एंट्री है, ठीक है, जो कि रेड सी और मेडिटेरियन सी को कनेक्ट करता है, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। क्वेश्चन आ सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। हाँ जी, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। संवैधानिक राजस्व का अर्थ क्या है, ठीक है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन। बेटा जो भी वर्ल्ड अफेयर की वीडियो नहीं देख रहा देखना स्टार्ट कर दो, ठीक है। करंट अफेयर का एक ही इलाज है, वो है वर्ल्ड अफेयर की वीडियो, ठीक है। उसके अलावा मैं कोई और सॉल्यूशन ना बताऊंगा और ना हो सकता, ठीक है, ध्यान रखिएगा। कोई भी फेस्ट हो कुछ भी हो, आपकी एक वीडियो जरूर आती है वर्ल्ड अफेयर की। कारण इसका क्या है कि वो छह महीने से लगातार वीडियो आ रही है आपके करंट अफेयर को रेगुलर अपडेट करने के लिए, ठीक है। ये मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल मैजेस्टिक का मतलब होता है कि भैया कोई अगर राजा है तो वो राजा संविधान के जो है अधीन होके कार्य करे, कुछ भी कार्य करे लेकिन संविधान के अधीन होके कार्य करे। एग्जाम्पल के तौर में खुद ब्रिटेन, ब्रिटेन में किंग क्वीन का कंसेप्ट है लेकिन संविधान के अंतर्गत, यानी कि यूके ब्रिटेन जो है कंसेप्ट सेम है, ठीक है। बताइए, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। देवी चंद्रागुप्तम इसके ऑथर कौन है, बताइए देवी चंद्रागुप्तम के ऑथर कौन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बेटा अनअकैडमी पे क्लास होगी, साइंस की फ्री क्लास है, रेफर कोड लाइव अमन से आप एक्सेस कर सकते हो, कोई वो दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। रेफर कोड लाइव अमन से आप एक्सेस कर सकते हो, डोंट वरी, क्लास आपकी पूरी है। <coughs> चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ध्यान रखना। देवी चंद्रगुप्तम की अगर बात करी जाए तो विशाखा दत्ता एक फेमस नाम है यार, विशाखा दत्ता भी ना, Vishakha Datta is a famous name, तो उन पे ही क्वेश्चन है, ध्यान रखें। चलिए, static gk को मैं छोड़ नहीं रहा हूं, gk हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी अभी चल रही है ना, static gk मैं छोड़ नहीं रहा, आपको अपडेट बीस इक्कीस मिलते जा रहे हैं सारे, छोड़ा नहीं है static gk, छोड़ता कोई कंटेंट नहीं हूं मैं। अभी ये जो है, ठीक है, बड़े फेमस थे विशाखा दत्ता, खैर इधर तो इन्होंने चंद क्या बोलते हैं चाणक्य की तस्वीर लगा दी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। विशाखा दत्ता के द्वारा जो है देवी चंद्रगुप्तम संस्कृत का प्ले है लिखा गया था, ठीक है। ये एक गुप्ता किंग थे राम गुप्ता, ठीक है, इनके ऊपर इस प्ले को लिखा गया, ठीक है। चंद्रगुप्ता के एंटायर लाइफ के ऊपर भी था, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। लिबर्टी इक्वालिटी फ्रेटर्निटी जो है कौन सी क्रांति से संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, कौन सी क्रांति से संबंधित है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए आंसर क्या है।
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, जल्दी से बताना। चलिए तो ध्यान रखें, देखो देखो बड़ा ही आसान है कि लिबर्टी, इक्वालिटी एंड फ्रेटर्निटी का जो कंसेप्ट है वो फ्रांसीसियों की क्रांति से संबंधित है, फ्रेंच रेवोल्यूशन से संबंधित है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है फ्रेंच रेवोल्यूशन से संबंधित। हमने भी अपने प्रियम्बल में इसको लिया है, फ्रेंच रेवोल्यूशन से ही लिया है, ठीक है, है ना बेटा। पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। फ्रांसीसियों की क्रांति जो है, ठीक है, दस साल तक चली थी। पहला तो सवाल ये भी आ सकता है, 1789 में स्टार्ट हुई थी, 1799 तक 10 साल तक फ्रांसीसियों की क्रांति चली थी, जिसमें स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व जो है, इन सभी तीनों पक्षों को जो है बहुत ज्यादा, ठीक है, आदर्श माना गया था एक तरीके से इस क्रांति में, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। 10 साल तक फ्रांस क्रांति चली थी, ध्यान रखना, क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। इंडिया की कौन सी स्टेट में पहला पैलियोलिथिक साइट डिस्कवर किया गया, कमेंट करिएगा। इंडिया की कौन से, ऊपर लिंक दे रखा है, डायरेक्ट साइंस की क्लास होगी। gk का फायदा तभी है जब साइंस पढ़ी हो, इसलिए आज से चार दिन तक सात से आठ दोबारा बोल देता हूं, gk चलेगा फुल बेसिक और आठ से नौ जी साइंस चलेगा फुल बेसिक से, और चार दिन तक ये काम होगा, यानी कि सिर्फ आठ घंटे की पढ़ाई और आपका स्टार्टिंग हो जाएगी, बेसिक स्टार्ट हो जाएगा आपका। चार घंटे की पढ़ाई, चार नहीं आठ घंटे की। और थोड़ा सा तीन बजे मैंने बोला है स्पेशल क्लास लगाई है, तो तीन बजे कल देख लेना wifistudy में। इतना कर लोगे फिर कोई आप बोल नहीं सकते कि आपको बेसिक से किसी ने पढ़ाया नहीं यूट्यूब पे, ठीक है। फर्स्ट पैलियोलिथिक जो है साइट कहाँ पे डिस्कवर हुई, कर्नाटका में हुई थी, ठीक है, कर्नाटका में हुई थी। लोकेशन के साथ साथ ये भी ध्यान रखना कि कर्नाटका का कौन सा डिस्ट्रिक्ट था। क्वेश्चन डिस्ट्रिक्ट पे भी आ चुका है कि ये कौन सा डिस्ट्रिक्ट था। लिंगशुगुर डिस्ट्रिक्ट लोकेशन थी कहां पे, रायचूर डिस्ट्रिक्ट में, कर्नाटका। आपसे सिर्फ कर्नाटका पूछे उसके चांसेस ज्यादा हैं, लेकिन 10% भी चांसेस अगर आपसे डिस्ट्रिक्ट पूछ ले या एग्जैक्ट लोकेशन पूछ ले तो आपको आनी चाहिए। आप कह नहीं सकते कि भैया हम तो सिर्फ कर्नाटका पढ़ के आए थे, इतना ही काफी है हमारे लिए, ठीक है। ध्यान रखना, वो छोटी छोटी बातें याद रखो, क्वेश्चन बनते हैं इन पे, ठीक है। सात बजे लगातार कल भी क्लास होगी, तीन बजे और सात बजे यूट्यूब पे wifistudy.
इंपॉर्टेंट ग्रीन हाउस गैस कौन सी है जल्दी से बताएगा, है ना। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इंपॉर्टेंट ग्रीन हाउस गैस कौन सा, कार्बन डाइऑक्साइड है इंपॉर्टेंट ग्रीन। बड़े बेसिक सी बात है, याद रखना पूरे अर्थ के एटमॉस्फेयर पे, ठीक है, sixty percent, sixty percent green house इसी की वजह से, ठीक है, मतलब अराउंड सिक्सटी परसेंट जो ग्रीन हाउस है गैसेस जो है वो यही है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, world oldest continuously inhabiting city कौन सी? बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। दुनिया में सबसे पुराना लगातार बसने वाला शहर, वैसे आज के समय में बेचारा ये शहर जो है डमेस्कस इराक, जो सीरिया में है, एक्चुअली में सीरिया की कैपिटल है ये, ठीक है, ये सीरिया की कैपिटल है डमेस्कस। तो आज के समय में मेरे ख्याल से थोड़ी बहुत ऐसा हो गया है कि आइस आइस की वजह से बर्बाद सी हो गई है, ठीक है, लेकिन फिर भी दुनिया में सबसे पहले यही बसा था शहर और आज तक वैसे बसा ही जा रहा है, ठीक है। सिटी एरिया है तो यहाँ पे थोड़ा रिस्क कम है, लेकिन आप सभी जानते हैं बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हो चुका है यहाँ पे। तो बेटा मैंने आपको अभी तक जो पढ़ाया, कल सात बजे दोबारा कंटिन्यू होगा, मैं सारा कंटेंट प्रोवाइड करा रहा हूं, बस ध्यान रखना आज आप साइंस पढ़ लो, refer code live Aman use करना है, ऊपर लिंक दे रखा है साइंस का, ये refer code live Aman use करना है। साइंस की क्लास इसी के जस्ट बाद हो रही है, एग्जैक्टली आठ पंद्रह पे क्लास स्टार्ट है। चार दिन तक पढ़ो, gk साइंस दोनों पढ़ो। मैं नहीं कहता कि मैं बहुत ज्यादा घंटे पढ़ाता हूं, लेकिन मैं आपको दो घंटे दे रहा हूं सात से लेकर नौ बजे तक। बेसिक कर लोगे ना तो gk और साइंस आपके लिए आसान हो जाएगी, इतनी मैं श्योरिटी देता हूं। Live Aman refer code use करो, ऊपर लिंक दे रखा है, मुझसे कनेक्ट हो जाओ। फ्री क्लासेस लेनी है टेलीग्राम चैनल पे कनेक्ट हो जाओ Aman Sir wifistudy, जिससे आपको फ्री क्लासेस मिल जाए। करंट अफेयर भी आपको मिल रहा है पूरा, ठीक है, और ऊपर लिंक साइंस का दे रखा है। हार्डली पांच मिनट लूंगा, आपकी क्लास साइंस की स्टार्ट करा रहा हूं। सारे जुड़ो ए टू जेड बच्चा, लिंक ओपन करो, ओपन करने के बाद एक रेफर कोड लगा लो लाइव अमन, इस रेफर कोड से आपको एक्सेस मिल जाएगा क्लास का, है ना, और टेलीग्राम चैनल भी साथ में आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है। मिलते हैं आपसे पांच मिनट में, साइंस भी स्टार्ट करेंगे, एक घंटा पढ़ेंगे साइंस भी, ठीक है। चलिए तो सेशन को आप लाइक करें, शेयर करें, ठीक है, और सब्र रखें थोड़ा सा, चार दिन बेसिक पढ़ने के लिए थोड़ा सा स्लो चलेगा, सिर्फ चार दिन। उसके बाद आपको पता है कि जब हम पढ़ाते हैं तो स्पीड कितनी होती है, लेकिन अभी नहीं, चार दिन तक बिल्कुल नहीं, ठीक है। सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot. मिलते हैं पांच मिनट में अनअकैडमी पे। ऊपर वाले लिंक को ओपन करो सारे के सारे, या मेरे टेलीग्राम।